राफिल दील पिछले कुछ महीनों से राजनीती कारणों से चर्चा में बनी हुई है। जहां कॉंग्रेस पार्टी राफिल लड़ा को विमान सौदे को लेकर देज भर में हाय तौबा मचा रही है। वह था कि हवाईजास था कि हवाईजास उड़ सकता है और उसमें पाइलेट बेड़ सकता है। जो दूसी गवर्मेंट आती है यह अवाईजास आती है। जो दूसी गवर्मेंट आती है। जो दूसी गवर्मेंट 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 पर जो अठरा हवाईजास ले रहे थे। मालवा चेंबर आफ कॉमर्स ने पहली बार एक नया प्रयोग किया है कि जो देश के राश्य मुद्धे हैं उनमें कोई चर्चा आपस में जो लोग जानकार हैं जो लोग इस पर चर्चा करतें उनके बीच में चर्चा खुली बहस की जाए। ताकि दोनों पक्ष सभी को मालूम पढ़ें और जो धूंद है वो छटें इस नाते से मेरी पिछली बार जब हमारी वाटसेप पे डिवेट हो रहा था तो मैंने नारंग साब साग्रा किया कि मेरी और कोठारी जी की वन टूवन डिवेट करा लें ताकि हम आपने सामने बा का आधार है वह 2001 से सेना की आवशकता राफेल या यूरो फैडर होता कोई भी आधूनिक विमान की आवशकता प्रमुख बात मेरे मेरा कहना था और पूरे 10 वर्ष में कॉंग्रेस के सरकार ने उस पे 10 वर्ष तक मेहनत की लेकिन 2014 में उसको वापस पुनर विचार करके खा सरकार ने शरकार के समय जो प्रस्ताव थे डो तरह के ऐरकाफ्ट एक खाली हवाईजाज और दूसरा युद्द से सामग्रिस से सज्जिद दोनों के जो प्रस्ताव कॉंग्रेस की मनवन सरकार के समय थे उसमें हमने 9% और 20% कम कीमत पे खरीदा है तीसी बात जो उन्होंने HL के उपर जो आरोप लगाया कि HL से लेके ममानी को दे दिया हमने बताया कि HL कभी भी आफसेट पार्टनर नहीं होता है HL विमान बना सकता था लेकिन उसके घंटे काम करने के 3 गुना होते 2.7 टाइम उस रश्ची से जो हवाईजार हमको 2019 से 2022 में मिल जाएंगे अगर हम और तरीके से लेते हैं तो उसको 12 साल लगते और देशी सोरक्षा जो हम अल्रेडी 10 साल उसको लंबित कर चुके हैं अब हमारे पास समय नहीं था कि हम उसको और आगे करें दुसरे दुनिया के जो हमारे पडोसी देश हैं वो हमसे इन मामलों में बहुत आगे चले गए हैं आप देखिए भारत की जो सीमा है वो सरभादी कलंबाई है दोनों फ्रेंट पे अगर हमारे साथ युद्ध होता है तो हमको 45 स्कूर्डन विमान की आवशकता है जबकि हमारे पास आज 30 हैं हमको 126 करीदने दो हमने सीधे खरीद लिये हैं जो कि कॉंग्रेस के वाल 18 करीदने की बात करीदी खरीदा एक भी नहीं जो बाकी बात थी वह भी बात की बात थी इस लेश्टी से दो स्कूर्डन तुरंत 2019 से 2022 में आ जाएंगे बहुत बड़ी उल्लेखनी उपलब दिये साथ इस बात पर जब ये बात थी कि वाकई में कि क्या इस वर्तमान मुदी सरकार ने भारत के साथ कोई आर्थिक गड़वर की है या ठीक हिया है वह बात मैंने रिस्पर्श रखी जो हाउस में जानकारी दी गई थी कि कि 9% 20% कम में तो यह हमारे प्रश्णोत्तर के आधार पे मैंने इस्परश्टी करण दिया कि वह शिग रहा रहा है और 9% 20% कम की किमत पर आ रहा है यह मैंने इस्परश्टी करण दिया मेरा जो विशेश रूपते पक्ष्य था वह हिंदुतान एरोनाटिक लिमिटेट को ल आफसेट पार्टनर नहीं बनता तो पुरानी डिल में तो आफसेट पार्टनर बन रहा था और उसमें यहां तक की डिसाइड हो गया था कि 70% पार्ट वह एचेल में बनेंगे 30% पार्ट वहां से आएंगे तो यह एक ऐसा मुद्दा है कि जिसमें जो हमारे प्राइम मिनिस तो यह है दूसरा जो इस डिल में साथ में अंबानी गए थे तो जब अंबानी अनिल अंबानी साथ में गए थे तो यह कहां से सिक्रेट डिल हुई और इसमें सिक्रेशी कहां रही और तीसरी जो बात में ने उठाई थी वो ये कि फाइल आखिर चोरी हो गई तो सारे सिक्रेशी तो धरी रह गई है, सिक्रेशी तो उस फाइल के साथ चली गई है तो ये भविश्य में ऐसा लगता है कि जैसा बोबोर्स का मुद्दा आज तक सामने साल्व नहीं हो पाया वैसे ही ये मुद्दा भी अनंत काल तक बना रहेगा और कोई इस पर सिर्फ चर्चा परती चर्चा होती रहेगी इस पर विश्वास और विश्वास व्यक्त किया जाएगा और हो सकता है कि इसका दोनों पार्टियां जो है पॉलिटिकल हिसाब से उसका बेनिफिट लें लेकिन ये कभी भी सामने आने वाला मुद्दा नहीं है इतने मैंने बिल्कुल इस पर शूरूप से का है लोगसभा के सामने ये प्रश्च उत्तर दिया गया है जिसको उठारीजी अगर माने न माने लेकिन वह सत्य नहीं है राफेल वाज एचल वाज नॉट पार्टनर एचल के निवर भी आफसेट पार्टनर ऑलसो एचल सरकार ने एचल को मजबूत करने के लिए उसको एक लाग करोड़ के काम दिये ताकि वह सक्षम हो और ज्यादा जल्दी बना सकने की हाउस में बताया गया कि एचल यही हवाईजाज बनाता तो उसको 2.7 मैन आर एक साल लगते अरता जो 4 साल में हवाईजाज हमें मिलने वा आता हूं कि कॉंग्रेस ने यह राफेल नहीं खरीदा उसमें दोनों बात कहीं कि एक तो हमारे पास पैसा नहीं है जबकि उसी अवदी में उन्होंने सततर हजार क्रोड के एर इंडिया के लिए हवाईजाज खरी लिए जिसके गरांड एर इंडिया भी दिवाली आ हो गई कॉंग्रेस कोई भी डील बिना डील के नहीं करती और यह कंठर टू कंठरीनेटत था, इसलिए कॉंग्रेस को इसमें गुंजाईश नहीं मिली और कुंजाईश बनाने की कोशिश की जा रही थी और इसलिए इमांदार रक्षामंतरी एंटोन्य ने इस डील को 2014 के नज़् बंद कर दिया क्योंकि वह इस पाप के घेरे में नहीं जाना चाहते थे तरह का परीचर चाहिए विश्याप में रखेंगे मैं जो है कि एप 16 से था और ताइफू यूरो का है उससे था और रश्या का एक एरख्राफ्ट हम मिक 39 उससे था और एक सुडिन का एरकार्ट उससे इसका कंपेटिशन था इन सब को ट्राइल करने के बाद में हमको पता चला कि रफेल इस दे बेस्ट सुटेबल फार इंडियन इन्वर इसकाउंट दिया यूरो की प्राइस थोड़ी ज्यादा थी इससे पहले इमिडेटली फ्रांस ने भी 20 प्रसेंट डिसकाउंट देके 540 क्रोड के उपर यह हवाईजास का फाइनल हुआ लेकिन वह हवाईजास जो 540 क्रोड का था वह एक बेर एरक्राब था इत्वा यह ज दालते हैं जो भौत महंगे होते हैं यह जित्तेवी सिस्टम है यह वाईजास से भी उनकी किमत जादा होते हैं क्योंकि वारफयर और नुकलियर ले जाने के इक्समता वाले कियूपमेंट रेते हैं है वह सब कीमत से इंकी करीब 1600 क्रोड के आस्पास जाही एंडिय गोज्मंटने एक और डिस्क्लोजर अग्रिमेंट फ्रांस के साथ साइन किया हुआ था कोई भी इसंटा उसके पहले एक इंडिय डॉणिये जाहिन होता था था अनच्छों मितलब है नच्व डिस्क्लोजर कर रहे हैं आप दूसरे देशों को नहीं बताएंगे जिससे कि हमारा बिस्नस खराब हो यह एक contractual agreement है यह उसी तरह से है जैसे अपन कोई चीज बजार में जाके खरीडते हैं और वह आपको बोलता है बाइया मैं आपको सस्ता दे रहा हूं आप किसी को मत बताना ने तो मेरा मार्केट खराब हो जाएगा इसी तरह का यह मुद्दा है और उसके बाद में जो NDA के टाइम पे जो हुआ यह total package deal था जिसके अंदर training, spare part supply, warfare equipment and fly away condition में था यह और जो कांग्रेस के टाइम पे जो deal हुई थी इसमें दो package थे package 1 याने खाली हवाईजाज package 2 जिसके अंदर training, spare part और guarantee और other thing थी वो contract की प्राइस अलग थी जो उन्होंने बाद में चर्चा करना थी और उसके ओपस कुछ decide ही नहीं हुआ फिर क्या हुआ कि यह जो 36 हवाईजाज NDA government ने खरीदी जो हमारी requirement ज्यादा थी की एरफोर्स की तो 90 हवाईजाज जो बच गए थे वह government ने सिंगल इंजन हवाईजाज का लेने का final की एरफोर्स के साथ बैठके और सिंगल इंजन एरक्राफ्ट के अंदर फिर competition में आया एफ 16 जो सिंगल इंजन एरक्राफ्ट है और दूसरे भी हवाईजाज आया शुड हवाईजाज का और अलड़ी पेंडिंग है एचेल के अंदर तो एचेल बहुत की capacity बहुत कम है और वह manufacturing बहुत टाइम लगाती है यह परीचर्चा एक चुली conclusion के नहीं नहीं थी यह विचारों का आधान-प्रदान था और एक यह था कि क्या government से कहीं लेफ्स हुई है transparency में तो government से मैं यह मान के चलता हूं राफेल टेक्निकली बहुत अच्छा aircraft है प्रोसीजर वाइस सुप्रिम कोड ने आलड़ी कह दिया कि कोई procedure के अंदर जो है कहीं गलत नहीं हुआ है प्राइस में as per the agreement with the France government government of India declare नहीं कर सकती वारफेर एक्यूप्मेंट जो राफेल में है वो हमारे लिए बहुत important है कि अगर हम public में उनकी चर्चा करेंगे तो हमारे दुस्मन देशों को उसका मालूम पढ़ जाएगा पाकिस्तान को मालूम पढ़ जाएगा चीन को मालूम पढ़ जाएगा जो हमारे लिए आत्मगाति साबित होगा इसलिए उस हवाई जास में क्या equipment fit है यह भी secret है और जो प्राइस है वो agreement के हिसाब से वह भी सिक्रेट है इसलिए राफिल टेक्निकली इडिस अवेरी गुरेट का लेकिन जो दूसरे मुद्दे जो जनता में बुलाए जा रहे हैं वो एक मेरा ख्याल है चुनावी मुद्दा है इसने को सत्यता से सब पर रहे हैं आज मालवा चेमर आफ कॉमर्स इंडिस्टी के कॉन्फरेंस रूम में राफिल मुद्दे संबंदी जो भी इन दौर के बड़े बड़े जानकार हैं उन सब को यहां मंतरित किया गया और इस राफिल मुद्दे पर परीचरचा रखी गई है जो कि बड़ी ही सार्थक रही है और उसके पक्ष में और पक्ष में बोलने वा लिएते हैं जहां तक रौफिल का सवाल है मेरा यहमत है कि जब जब भी हम अपनी देश की रख्या के लिए बाहर से दूसरे देशों से विमान टैंक्स आयात करते हैं तो वह विवादास पत क्यो बन जाते हैं यह कमजोरी कहां पर है जो इस प्रकार के विवादास पत मुद्दे बना दिये जाते हैं जिससे विश्व के अंदर और हमारे देश के लोगों के बीच में और सेना में भी हमारा मनोबल गिरता है हम सम्मानित नहीं रह पाते क्या इस देश की राजनितिक दल इस तरह के प्रयास नहीं कर सकते कि जब हम देश की रख्षा के लिए आगे कदम उठा रहें वह विवादास्पत नहीं बने क्या कोई इस तरह के बैठ कर चर्चा कर किसी समुचित प्रयास पे नहीं आ सकते कि यह विवादास्पत नहीं बने यह बाते आज अनेक लोगों ने यहाँ पर रखी और इसका समाधान चाहा हम कभी नहीं चाहते हैं इस देश के लोग कि कोई भी हथियार का सोधा कभी विवादास्पत बने इसका कुछ कंक्लूजन नहीं निकला क्यों निकला कि इसमें कई अधाय इसके अंदर है तो मैं समझता हूं कि बहुत से ऐसी होती है जो कमेटी में डिसके होती है और उसके बाद निर्ण लिया जाता है वो जब सब चीजें डिसके होने के बाद को चीज ऐसी होती है जिससे कि हम आउट नहीं करते हैं कोई नहीं करते हैं लेकर वह करता है, तो यह मैं समझता हूँ कि बहुत गहरी पीट्ष वाला मुदा है, इसमें तभी रिजाल ने कह सेता है, कि पहले टेक्निकल वेक्टी बोले, दूस उसके बाद जह है, जो आपसिट पाल्टी का है, वो बोले, फिर यहां जो इस पाल्टी का रखने वाला है, और पाल्लिमेंट में क्या हुआ, पाल्लिमेंट में कौन से क्वेस्टन सामने आए, वो भी जानकारी आवश्यक है, क्योंकि वो जो जानकारी जाती है, वो एक अथंटिकर जानकारी जाती है, और अगर प्रशन वहां दोबरा भी की जा सकता है, फिर सुप्रीम कोट का मामल को सामने देख कर ही बात करता है और कोई ने किसी पाल्टी से समंधित होता है इसलिए conclusion निकलना बहुत difficult है और possible भी नहीं है